Hello everyone, welcome back to my channel geomatics engineering. और आज हम Google Earth engine के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि कैसे किसी सैटेलाइट इमेज को इंपोर्ट करके उसको विजुअलाइज करते हैं। तो आज इसके बारे में बात करेंगे, तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे Google Earth engine का जो प्लेटफॉर्म कोड एडिटर है, जिसके बारे में मैंने पहले लेक्चर में बात की थी, उसको ओपन कर रखा है। और यहाँ पे आपको एक नई स्क्रिप्ट क्रिएट करनी होगी। उसके लिए आपको न्यू पे जाना है, फाइल पे जाना है और फाइल पे क्लिक करते ही यहाँ पे एक नई स्क्रिप्ट आ जाएगा जिसका आप नाम दे सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे इंपोर्ट कर रहे हैं सैटेलाइट इमेज, इसको सेव कर लेते हैं और यहाँ पे आपकी जो नई फाइल है ये ऐड होके आ गई है। इस पे क्लिक करना है और ये जो पुरानी फाइल है उसको आप सेव करना चाहते हैं तो येस कर दें और ये आपकी नई स्क्रिप्ट, एक ब्लैंक स्क्रिप्ट जो है ओपन होके आ जाएगी। अब हमें जो है देखना है कि इसमें सैटेलाइट इमेज, किसी भी सैटेलाइट इमेज को कैसे इंपोर्ट करते हैं। मैं बहुत बेसिक से इंपोर्टिंग के तरीके के बारे में बात करूंगी। तो सबसे पहले हम जो सैटेलाइट इमेज जिसको इंपोर्ट करना चाहते हैं, जैसे अगर सेंटिनल टू ए को इंपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे सर्च करना है आपको सेंटिनल टू ए। यहाँ नीचे सजेशंस में आ गया है सेंटिनल टू ए रास्टर्स में ये वाला डेटा है जिसे हम इंपोर्ट करना चाहते हैं। इसको ओपन करते हैं, इसके बारे में सारी डिटेल्स आ जाएंगी। और earth engine में ये कलेक्शन स्निपेट जो है यहाँ पे इसको कैसे इंपोर्ट करना उसके लिए ये फंक्शन दिया हुआ है। इसको हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे अब हम अपने कोड की शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले हमें एक वेरिएबल असाइन करना है। जैसे हम सैटेलाइट इमेज इंपोर्ट कर रहे हैं तो इसको इमेज दे देते हैं इस वेरिएबल को नाम, और इज इक्वल टू हमने जो कोड कॉपी किया उसको पेस्ट कर देते हैं एज इट इज. तो इस कोड का क्या मतलब है, ई डॉट इमेज कलेक्शन। ये जो है यहाँ पे एक कलेक्शन ऑफ इमेजेस जो है इंपोर्ट होंगी। आप यहाँ पे डेट रेंज सेट कर सकते हैं, मतलब 10 अक्टूबर से लेके ट्वेंटी अक्टूबर के बीच की कोई इमेजरी चाहिए आपको, तो उस केस में जो है आप इमेज कलेक्शन का यूज करते हैं। अगर आपको कोई सिंगल इमेजरी चाहिए तो वहां पे आप ई डॉट इमेज का यूज कर सकते हैं। पर ज्यादातर कलेक्शन यूज करना बेटर होता है क्योंकि यहाँ पे आप ज्यादा फिल्टर्स अप्लाई कर सकते हैं डेट के लिए। अब इसमें हम जो है कोई फिल्टर अप्लाई करते हैं, जैसे हमें डेट फिल्टर करनी है तो डेट फिल्टर के लिए ये इमेज है और यहाँ पे हमें फिल्टर डेट, फिल्टर डेट का ये फंक्शन होता है। अब डेट फिल्टर करनी है तो आपको स्टार्ट डेट से लेके एंड डेट लिखनी होगी। उसकी फॉर्मेटिंग क्या है यहाँ पे लिख के बताते हैं। तो उसकी फॉर्मेटिंग जो आपको सिंगल कोट में पहले स्टार्ट डेट लिखनी है, जैसे मैं 2022 अक्टूबर 10 की बात कर रही हूँ और अक्टूबर 10 से लेके कॉमा और एंड डेट को अब लिखना है सिंगल कोट के अंदर। तो 2022 एंड डेट जो है मैं ट्वेंटी अक्टूबर कर रही हूँ। हो गया ये फिल्टर डेट। और तीसरा हमें जो है डिस्क्राइब करना है एकदम बेसिक इजीली कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। क्लाउड मास्किंग इन सब के बारे में अभी बात नहीं कर रहे हैं। तीसरा जो है हमें फिल्टर करना है इसे एक बाउंड्री से, कोई एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो है डिफाइन करना है। तो उसके लिए जो है आपको फंक्शन लिखना है फिल्टर बाउंड्स। बाउंड्स के अंदर क्या है, बाउंड्स के अंदर आपको वो वेरिएबल का नाम देना है जो आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट है। तो यहाँ पे क्या करना है हमें, यहाँ पे वेरिएबल असाइन करना है किसी ज्योमेट्री को। तो अभी तो हमारे पास कोई ज्योमेट्री यहाँ पे है नहीं, जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में सीखा था ज्योमेट्री को अपलोड करना। तो जैसे कि मेरे पास यहाँ पे एक ज्योमेट्री पड़ी हुई है एसेट्स में राजस्थान बाउंड्री, तो इसको इंपोर्ट करते हैं स्क्रिप्ट में, और यहाँ पे हमारे पास एक जो है बाउंड्री इंपोर्ट होके आ गई है। तो इसके नाम को जो है टेबल नाम से आता है, ये नाम आप चेंज भी कर सकते हैं यहाँ से, ये एडिटेबल है। और इस बाउंड्री से जो है हमें इस सैटेलाइट इमेज को क्लिप करना है। तो इस टेबल को कॉपी करते हैं और फिल्टर बाउंड्स में पेस्ट हो नहीं रहा है तो इसको लिख देते हैं। अब हमने बाउंड्री असाइन कर दी। अगर आपके पास जो है कोई शेप फाइल नहीं भी है एसेट्स में तो आप जो है यहाँ से पॉलीगन ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे साइड्स में बने हुए पॉइंट लाइन पॉलीगन, तो मैं यहाँ पे ये रेक्टेंगल वाला सेलेक्ट कर रही हूँ और रेक्टेंगल से आपको जो भी आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वहां पे रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेना है। और इसको ड्रॉ करते ही जो है यहाँ पे इंपोर्ट वाले सेक्शन में आपकी एक और वेरिएबल जो है ज्योमेट्री के नाम से ऐड हो जाएगी जो कि इस पॉलीगन को रिप्रेजेंट करती है। तो आप इस ज्योमेट्री को भी अपना बाउंड्री एरिया डिफाइन कर सकते हैं और जो आपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो एसेट अपलोड कर रखा है शेप फाइल उसको भी आप फिल्टर बाउंड्स में दे सकते हैं। तो फिलहाल तो मैं ये जो ज्योमेट्री है इसको ही रहने देती हूँ, ज्योमेट्री को हटा देते हैं। यहाँ से आप जो है ये इंपोर्ट वाली फाइल से ये डिलीट भी कर सकते हैं, आप जिसको नहीं चाहते हैं रखना, तो इसको हमने हटा दिया है। तो ये हमने जो बेसिक फिल्टर्स थे वो अप्लाई कर दिए हैं, डेट के फिल्टर और बाउंड्री के फिल्टर्स, और इमेज हमने ऑलरेडी दे रखी है कि हमें सेंटिनल टू की इमेज चाहिए। अब इसको प्रिंट कर देते हैं। प्रिंट किसको करना है, प्रिंट जो हमने वेरिएबल दे रखा है इमेज के नाम से हमने दे रखा है, तो इस इमेज को प्रिंट कर देते हैं। और इसको रन करते ही आपको यहाँ कंसोल में रिप्रेजेंट होगा ये इमेज कलेक्शन के बारे में। तो इस इमेज कलेक्शन वाले को जब आप एक्सपेंड करेंगे तो इसमें 206 एलिमेंट्स आ गए हैं और ये सारे एलिमेंट्स की डिटेल है। ये इतने एलिमेंट्स इसलिए आ गए, ये सारे बैंड के बारे में डिटेल्स बता रहा है। और यहाँ पे आप डेट चेक कर सकते हैं 2022 10 10 और ऐसे ऐसे करके 206 एलिमेंट्स आ गए हैं यहाँ पे। तो ये तो आपने अभी कंसोल में प्रिंट करके इस इमेज के बारे में सारी डिटेल्स देख ली है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसको मैप में विजुअलाइज करना है। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको एक दूसरा फंक्शन लिखना होगा मैप डॉट एड लेयर, और कौन सी लेयर हमें ऐड करनी है मैप में, ये इमेज वाली लेयर। इमेज वाली लेयर के जो विजुअलाइजेशन पैरामीटर्स हैं कि आपको कौन सी बैंड में विजुअलाइज करना चाहते हैं, कौन से कलर में विजुअलाइज करना चाहते हैं, वो अभी मैं डिफाइन नहीं कर रही हूँ, तो इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं। मैं आगे बताऊंगी कि इसको कैसे ले आएंगे। और इसके बाद आप किस नाम से इस लेयर, इसे लेयर्स में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं वो नाम देना है। तो हम इसे नाम दे देते हैं सेंटिनल टू ए। ये नाम जो आप देंगे ये सिंगल कोट में होना चाहिए। इसके बाद इसको रन करते हैं। तो इसको रन करते हैं हमने जो बाउंड्री दी थी ये पूरे राजस्थान की बाउंड्री थी और ये जो है ब्लैक सी इमेज बन के आ रही है। ब्लैक सी इमेज क्यों बन के आ रही है? क्योंकि हमने कोई भी विजुअलाइजेशन पैरामीटर नहीं डालेंगे। इस ब्रैकेट के अंदर जो है सारे विजुअलाइजेशन पैरामीटर्स आते हैं, वो हमने डिफाइन नहीं किया, इसलिए इमेज जो है ब्लैक बन के आ रही है। तो इसको अगर आपको डिफाइन करना नहीं आता उस केस में आप क्या करेंगे, आपको लेयर्स पे जाना है, इसकी सेटिंग्स पे जानी है और नॉर्मली जो है आप जैसे नॉर्मल GIS सॉफ्टवेयर्स में बैंड्स को सेलेक्ट करते हैं, true colour to F false colour composite, same चीज यहाँ पे भी करनी है। तो सेंटिनल टू ए के लिए जो फॉल्स कलर कंपोजिट होता है वो एट, एन आई आर, फोर और थ्री होता है, ठीक। रेंज जो है इसकी आप इसको स्ट्रेच कर देना हंड्रेड परसेंट। अब इसके बाद इसको अप्लाई करेंगे। इसको अप्लाई करते ही आप देखेंगे कि ये पूरे राजस्थान का जो है फॉल्स कलर कंपोजिट रिप्रेजेंट हो गया यहाँ पे मैप में, और आपने जो बाउंड्री डिफाइन कर रखी थी यहाँ पे वो भी रिप्रेजेंट होके आ रही है, मतलब जितना एरिया ऑफ इंटरेस्ट आपने दे रखा था वो रिप्रेजेंट होके आ रहा है यहाँ पे मैप में। तो पहला तरीका तो ये हो गया, एकदम सिंपलेस्ट मेथड है, हमने ज्यादा इसमें फिल्टर्स का यूज नहीं किया है, बस एक डेट फिल्टर का और बाउंड्री फिल्टर का यूज किया है। अगर आपको इतना भी लिखना नहीं आ रहा, आप एकदम बिगिनर हो कोडिंग में, तो दूसरा तरीका भी है, आप google earth engine में कैसे विजुअलाइज कर सकते हो इस डेटा को। सिंपली हमने जैसे पहले बार सर्च किया था सेंटिनल टू ए, तो उस टू ए डेटा को क्लिक करना है और यहाँ पे जो है इसके बारे में डिस्क्रिप्शन जब ओपन होके आती है और जहाँ से हमने ये फंक्शन को कॉपी किया था, यहाँ पे आपको सी एग्जाम्पल्स पे क्लिक करना है। तो ये आपको एक नया कोड एडिटर खुल के आ जाएगा जिसमें ऑलरेडी जो है इसमें सारे कोड्स लिखे हुए होंगे सेंटिनल टू ए डेटा को इंपोर्ट करने के। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे ये पूरा कोड जो है इसके विजुअलाइजेशन का लिखा हुआ है। यहाँ पे क्लाउड मास्किंग का भी फंक्शन अलग से लगा हुआ है। इस लाइन में देखेंगे तो हमने जो अभी रिटर्न में लिखा था इमेज कलेक्शन डेट फिल्टर किया था, यहाँ पे क्लाउड को भी फिल्टर किया गया है और विजुअलाइजेशन पैरामीटर्स भी यहाँ दिए गए हैं, मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू, कौन कौन से बैंड दिखने चाहिए इमेज में। इसको एक बार रन करके देखते हैं हम। तो अगर इसको आप रन करेंगे तो ये एक इमेज जो है विजुअलाइज होके आ रही है जैसा इस एरिया ऑफ इंटरेस्ट में दिया हुआ है। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको जिस भी एरिया के लिए चाहिए यहाँ पे आप डॉट फिल्टर बाउंड करके अपना वाला एरिया लिख सकते हैं, जैसे अभी मैंने इस कोड में बताया था। और जिस भी डेट रेंज के बीच में चाहिए आपको यहाँ पे बस डेट चेंज कर देनी है और फिर आप अपने एरिया के लिए जो है उस लेयर को विजुअलाइज कर पाओगे। एक चीज और ध्यान रखनी है आपको, ये जो मैप डॉट सेट सेंटर है जिसके बारे में मैंने बताया था लास्ट लेक्चर में, लैट लॉन्ग और जूम लेवल को यहाँ पे लिखना होता है जिस भी एरिया को आप रन होते ही जूम करना चाहते हो। तो यहाँ पे आप अपने जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट है उसके लैट लॉन्ग वैल्यू और जूम लेवल को लिख सकते हो, या फिर मैप डॉट सेंटर ऑब्जेक्ट वाले फंक्शन का यूज कर सकते हो। तो ये दूसरा तरीका है बिगिनर्स के लिए जिनको कोडिंग के बारे में उतना नहीं पता है तो वो इस मेथड का यूज कर सकते हैं सैटेलाइट इमेज को इंपोर्ट और विजुअलाइज करने के लिए। ऐसे ही अभी तो हमने सेंटिनल टू ए का देखा है, आप ऐसे लैंडसेट के लिए भी सेम मेथड यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ लैंडसेट 8 के सारे कलेक्शंस हैं, इसको भी आप जब क्लिक करेंगे तो इसके भी एग्जाम्पल पे जाएंगे तो एक नया एडिटर खुल के आ जाएगा। इसमें लैंडसेट 8 के सारे डेटा विजुअलाइजेशन और उनको इंपोर्ट करने के तरीके हैं। तो earth engine में जो है जितने भी फंक्शंस डिफाइन किए गए हैं उन सबके डिस्क्रिप्शन और कोड जो है ऑलरेडी इनके, अगर आप डिटेल में जाएंगे इनके वेबसाइट पे तो वहाँ पे आपको सारे कोड्स मिल जाएंगे जो कि बेसिक से बिगिनर्स के लिए भी हैं। तो I hope कि आप सबको इस लेक्चर से अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे किसी सैटेलाइट इमेज को जो है इंपोर्ट करते हैं google earth engine में। तो आप सबका इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.